हेलो दोस्तों, welcome to today exam. दोस्तों आज है 14 जनवरी 2021। तो आज के इस वीडियो में हम 14 जनवरी 2021 के जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के सवाल बनेंगे उन सभी सवालों को इस वीडियो में विस्तार से समझेंगे। इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और 14 जनवरी 2021 के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के सवालों को जरूर याद करें। और दोस्तों इस वीडियो के लास्ट में हमेशा की तरह एक सवाल आपसे भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको comment बॉक्स में लिखकर बताना है। इसलिए दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और सभी सवालों को जरूर याद करें। तो दोस्तों देखते हैं पहला सवाल। पहला सवाल है, हाल ही में ढाका मैराथन 2021 के पुरुष वर्ग में चैंपियन कौन बने हैं? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी यानी बहादुर सिंह है जो ढाका मैराथन 2021 के पुरुष वर्ग में चैंपियन बने हैं। कौन बने हैं? बहादुर सिंह। और किसमें? ढाका मैराथन 2021 के पुरुष वर्ग में। जबकि महिला वर्ग में बनी है नेपाल की पुष्पा भंडारी। अगर दोस्तों पूछे कि ढाका मैराथन 2021 में महिला वर्ग की चैंपियन कौन है तो लिखना है नेपाल की पुष्पा भंडारी। और अगर पुरुष वर्ग का पूछे तो बहादुर सिंह। अगला दूसरा सवाल है, इसरो ने कितनी अटल टिंकरिंग लैब को अडॉप्ट करने की घोषणा की है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए यानी इसरो ने हाल ही में स्कूली छात्रों के लिए अंतरिक्ष शिक्षा और अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए 100 अटल टिंकरिंग लैब अडॉप्ट करने की घोषणा की है। कितनी अटल टिंकरिंग लैब की अडॉप्ट करने की घोषणा की है इसरो ने? 100 टिंकरिंग लैब को अडॉप्ट करने की घोषणा की है। और दोस्तों इसरो की स्थापना कब हुई थी? तो इसरो की स्थापना है वो उन्नीस सौ उनसत्तर में हुई थी। किसने की थी? विक्रम साराभाई ने। अगला तीसरा सवाल है, निम्न में से किस राज्य सरकार ने बिंदु सागर सफाई परियोजना शुरू की है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी यानी हाल ही में उड़ीसा राज्य के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक हैं जिन्होंने भुवनेश्वर में बिंदु सागर परियोजना की शुरुआत की है। किस परियोजना की? बिंदु सागर परियोजना ने। किस राज्य सरकार ने? उड़ीसा राज्य सरकार ने। और कहां पर की है? उड़ीसा के भुवनेश्वर जिले में। अगला सवाल है, हाल ही में किस शहर के नगर निगम ने थैला बैंक परियोजना की शुरुआत की है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन ए यानी उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में नगर निगम द्वारा पर्यावरण संरक्षण की दिशा में शुरू की गई महत्वपूर्ण एक योजना है जिसका नाम है थैला बैंक परियोजना। और इस थैला बैंक परियोजना का मुख्य उद्देश्य है वो राज्य को प्लास्टिक से मुक्त करना। तो दोस्तों हाल ही में किस शहर ने नगर निगम ने थैला परियोजना की शुरुआत की है? तो दोस्तों हाल ही में उत्तर प्रदेश के लखनऊ ने थैला बैंक परियोजना की शुरुआत की है जिसका उद्देश्य है देश को या राज्य को प्लास्टिक मुक्त करना।
इसी प्रकार अगला सवाल है, हाल ही में किसने फ्लैग्स एंड कंट्री नेम्स को पहचानने के लिए यंगेस्ट किड का खिताब जीता है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी प्रेमा खेमानी है, जिन्होंने हाल ही में फ्लैग्स एंड कंट्री नेम्स को पहचानने के लिए यंगेस्ट किड का खिताब जीता है। किसने जीता है? प्रेमा खेमानी ने। प्रेमा खेमानी है दोस्तों, ये भारत की रहने वाली पाँच साल की बच्ची हैं, जिन्होंने हाल ही में फ्लैग्स एंड कंट्री नेम्स को पहचानने के लिए खिताब जीता है और यह मात्र चार मिनट सत्रह सेकंड में डेढ़ सौ से अधिक देशों के राजधानी और इनके झंडे पहचानने का खिताब भी अपने नाम में दर्ज किया है। किसने किया है? प्रेमा खेमानी ने। इसी प्रकार अगला सवाल है, भारतीय नौसेना ने किस नाम से मेगा रक्षक अभ्यास का आयोजन शुरू किया है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन डी यानी सी विजिल नाम से भारतीय नौसेना ने समुद्री तट पर देश की समुद्री सैन्य तत्परता का परीक्षण करने के लिए सी विजिल 21 का दूसरा संस्करण है वो 12 जनवरी से 13 जनवरी को आयोजित किया है। कब किया है? 12 जनवरी से 13 जनवरी तक। और किस नाम से? सी विजिल 21 के नाम से। और किसने किया था? भारतीय नौसेना ने। इसी प्रकार अगला सवाल है, सड़क सुरक्षा सप्ताह दिवस 2021 कब मनाया गया है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी सड़क सुरक्षा सप्ताह दिवस है वो 2021 में 17 जनवरी से ले 11 जनवरी से लेकर 17 जनवरी के बीच आयोजित किया गया था, जिसका मुख्य उद्देश्य है भारत में सड़कों और सड़कों पर चलने वाले लोगों की सुरक्षा पर आधारित था। और दोस्तों इस सड़क सुरक्षा सप्ताह सप्ताह 2021 का जो मुख्य विषय था वो था save yourself to your family. और दोस्तों ये सड़क सुरक्षा सप्ताह का बत्तीसवां संस्करण था। कौन कितना संस्करण था? बत्तीसवां संस्करण था, जो हाल ही में कब शुरू किया गया था? 11 जनवरी से 17 जनवरी तक। इसी प्रकार अगला सवाल है, के वी आई सी के द्वारा विकसित खादी प्राकृतिक पेंट को किसने लॉन्च किया है? तो दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है ऑप्शन बी यानी के वी आई सी के द्वारा विकसित खादी प्राकृतिक पेंट को केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी हैं, जिन्होंने हाल ही में खादी प्राकृतिक पेंट को लॉन्च किया है। और ये खादी प्राकृतिक पेंट है वो दोस्तों आपको बता दें कि ये सिर्फ गाय के गोबर से बना गया एक प्राकृतिक पेंट होगा। किससे बनाया गया होगा? गाय के गोबर से बनाया गया एक खादी प्राकृतिक पेंट होगा, जिन्हें हाल ही में किसने लॉन्च किया था? केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी जी ने लॉन्च किया है।
तो दोस्तों ये थे आज के 14 जनवरी 2021 के मुख्य current affairs के सवाल। उम्मीद करता हूँ आपको ये सभी सवाल अच्छी तरह से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार आए तो इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। और दोस्तों इस वीडियो का पीडीएफ लिंक है वो आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप का आपको लिंक है वो हमारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए और daily_current_affairs के पीडीएफ के रूप में भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों अब देखते हैं अंतिम सवाल, अभ्यास सवाल, जिसका जवाब आपको comment बॉक्स में लिखकर बताना है। तो दोस्तों आज का अभ्यास सवाल है, राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? इन चार ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन सही है वो आप comment करके ज़रूर बताइए। और हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।